हाई फ्रेंड्स कैसे हो आप सब ऐसा करते हैं आप सब अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे एक जमजबरदर सोंगे और फ्रेंड्स मैं यह वीडियो साम को स्टार्ट कर रही हूं रात साम को छे बजे से छेनी साथ बस गए हैं और फ्रेंड्स में रात को वीडियो इसलिए शार्ट करें हूं कि क्योंकि मैंने कल जन्माष्ट भी है तो जन्माष्टमी के लिए कुछ को स्वापिंग किया है तो मैं आप सब को दिखाना चाहे रहे थी तो इसलिए मैंने ब्लॉग जाते मार्किट गई तो मैं ब्लॉग आप सबको नहीं दिखा पाई क्योंकि वहां पर मुझे अकेले जाना पड़ा और काबू भी साथ थी और सामान खरीतना इतनी तेजाज गर्मी है फ्रेंड्स इतनी भीड थी दुकान पर क्या बताएं तो आप समझ सकते हैं फ्रेंड् क्या लेकर आई हूं और अभी में फ्रेंड्स खाना ने बनाया है और अभी जश्ट आई हूं थोड़ी देर हुआ तो मैं आप सबको दिखाती हूं और कमेंट करके जरूर बताना की कैसा है और फ्रेंड्स कमेंट करके जरूर बताना की कैसा है तो यह में लेकर आई हूं का मेरे पास मंदिर में थे लेकिन इतों से थे वह बहुत चोड़े थे मतलब दिखते नहीं थे मंदिर में तो मैं बहुत कोशिश की तो प्रेसे उगरे मनें इकठा करके फिर लडू बोपाल को लेकर आई और अभी इनको तयार नहीं किया है कमेंट्स करके जरूर बताना मेरे ल प्राइस में बतादो फ्रेंड्स डेर सोका है यह इतने चोटे से हैं डेर सोका क्योंकि आज के दिन बहुत मेंगा है और मैं पहले सोच रही थी लेकिन मैं सोची कि मैं जन्मा इस्टिमी के दिन ही लेकर आँगी और सारी मतलब मेरे पास माता जी की घड़ेश बगवान की सब चीज की है बस लट्डू बपाल की बहुत छोटी सी थी तो इसलिए मैंने यह वाला लेकर आई और मैं बहुत दिनों से सोच रही थी लेकिन लानी पा रही थी तो मैं यह लेकर आई हूँ और मुझे लट्डू बपाल कैसे लगे कामेंट्स करके जरूर बताना अभी इनको मैं तयार नहीं की हूँ मैं कल इनको मदलब तयार अगेरा करूंगी और दुकान पर बोल रहे थे मदलब मैंने कहा तयार करके दे दो तो उनने कहा कि कोई मदलब नहीं होगा तुम पुरा मदलब लेलो समान और फिर जाना घर पे कल रात में तयार करना रहेगा तो आप सब समझ सकते हैं, वो विलोग में कल दिखाऊंगी, लेकिन ये वाला आज दिखा रही है, कमेश करके ज़रू बताना लड़ गोपल के ये सारे पोसाख हैं, ये मुकुट है, हार है, कान के हैं, और ये बासुडी है, और ये नाक का है तो ये देख लिजे, ये मुर का पांक भी लगा हुआ है, मुकुट पे, क्योंकि काना जी के सार पे मुकुट रहता है, तो मैंने ये वाला लिया, कमेश करके ज़रू बताना कैसा लाग रिया है, ये देखे, कुछ इस तरह से, क्योंकि छोटों से हैं, तो छोटे-छोटे ये मैंने काना जी के कापड़े लिये हैं, ये देख लिजे, कितना अच्छा लग रिया है, ये देखे, ये काबु के पापा के पसंद का है, उनको पिंक कलर अच्छा लगते हैं, तो उनने बोला कि ये वाले कापड़े ले, तो मैंने ये वाला लिया है, तेख लिजे, करके जरूर बताना फ्रेंस और यह यह मुकुठ है इनका करना जी का किना च्छोटा सा है यह देखिए मुकुठ है और यह अलग से हार उनने दिया है यह तो मैंने माला लिया है करलर च्छोटा सब्राइल पैसंन्हें जितना फाउटने का मैं लेकर आई दुन मैं जूला निनले राप आई लेकिन कुई बार नहीं आ तो गहर पे मतलब बनावहें घुट बैसे तो मार्केट में भी बनाका ही बैसों मैं नी लेकर आई मैं घर पे ही बना लूंगी कृष्म जी के लिए जूलई और प्रेंट मेरे पाद पास जितने पैसे थे लेकर आई और कमेंस करके जरूर बताने कि मतलब ये तो मैंने पिछले साल लेकराइए कि तो वाला उन जो मेरे पास अल। पहले ही क्रिश्न जी थे तो उनको बहुत बड़ा हो गया था तो यह वाले कानाजी को सही आएगा तो इसलिए मैं यह वाले कानाजी को मतलब में पहना दूंगी वह वाले वेसे ही रखा हुआ है तो इसलिए में वाला निली कराई तो आप सब जरूर दिखाऊंगे आशा को और मेरे ब्लॉग में बने रही हैगा फ्रेंड्स में कल का ब्लॉग बहुत खास होने वाला है तो आप सब जरूर जरूर दिखियेगा मेरा फ्रेंड्स बहुत पहले से बहुत चुक थी में बहुत मतलब मेरा सपना था कि मैं कुछ करूं क्रिश्णा जी के मतलब जन्माश्टिमी के दिन कुछ भी मतलब आता है तो मैं चोटे-चोटे से ऐसे ही अपने खुसी बाटती हूं आप सब से और आप सब कमेंश करके जरूर बताना और आप सब भी आईए और सामील होजेए क्रिश्णा जी के जनम जनम दिन पर देख लिजिए मेरे क्रिश्णा जी रेकमेंश करके जरूर बताना फ्रेंश कैसे हैं मेरे काम हजी और फ्रेंश कल का वीडियो जरूर देखना और बताना की मतलब कैसे कैसे क्या करते हैं क्योंकि मुझे अभी नौलेज नहीं है मम्मी रहती थी तो वह करती थी लेकिन मम्मी नहीं पर नहीं है गाउं में है तो मैं अपने मन से कर रही हूं फ्रेंश क्योंकि मुझे अच्छा लगता है पुजा अगेरा करना और मैं हर मतलब पूजा पार्ट के दिए तो मैं कभी-कभी मतलब जड़ा इसे नहीं मानातीले कि मीज़ेसे पुजा अगेरा का पुछ हुआ तो में बहुत खुशी से बनाती हूं वह मुझे अच् volunteers लगता है वमगाण जी की pusha kanna खाना बनाना है और खाने में आज बनाऊंगी प्लाव और आलू गोभी मेटर की सब्जी और रोटी आईए आप सब्दी खा लीजिए और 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 कल तो मेरा ब्रत रहेगा इसलिए में आज बना रहे हूँ तो मैं ये सारे समान को रख देती हुएं और फिर में कल के ब्लॉब में आप सबको दिखाँगी कि मैं क्या क्या करूंगी और कमेंट्स करके जरूर बताएगा बाइब बाइब लव यू आल गुट नाइट नना सब लाग है पसंदाए तो लाइक शेयर कमेंट करना जरूर ब सब बाह हाओ दो बाही झाला हा्एव भाका रहाँ